इस स्मारक का निर्माण भारत माता के कर्मठ तथा बहादुर सैनिकों को सम्मानित करने के लिए किया गया है, जिन्होंने देश सेवा में अपने प्राणों की आहुति दी है।
गाइस, एक बार फिर से हमारे एक नए वीडियो में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, आज हम इस वीडियो में आपको नई दिल्ली का समर स्मारक दिखाने वाले हैं, जो हमारे भारतीय जवानों को समर्पित है। और यहाँ पर एक ज्योति है, अमर जवानी ज्योति, जो हमेशा जलती रहती है। और जितने भी भारत पाकिस्तान युद्ध, भारत चाइना युद्ध और अदर ऑपरेशंस हुए हैं, उसमें शहीद होने वाले हमारे जवानों के इसमें सभी के नाम लिखे हुए हैं। तो चलिए आपको दिखाते हैं।
अमर जवान ज्योति यहाँ पर जलती रहती हमेशा, तो वो चीज़ दिखाने वाले हैं। तो ये इंडिया गेट का दूसरा पार्ट है, क्योंकि पहले पार्ट में हम पूरा नहीं कवर कर सकते थे, इसलिए हमने यहाँ के दो पार्ट बनाए हैं ताकि आपको अच्छे से दिखा सकें और अच्छी जानकारी दे सकें। तो ये जो अमर जवानी ज्योति है वो पाकिस्तान और आ, पाकिस्तान का जो युद्ध हुआ था, भारत और पाकिस्तान युद्ध, और उसके याद में यहाँ पर अमर जवानी ज्योति जो है वो हमेशा जलती रहती है। तो चलिए आपको दिखाते हैं वो अमर जवानी ज्योति कहाँ पर है। और गाइस, ये है अमर ज्योति। देख सकते हैं कि यहाँ जितने भी हमारे वीर जवान शहीद हुए थे उनके सभी के नाम यहाँ पर लिखे हुए हैं, आप देख सकते हैं। ये यहाँ पर ये देखिए, ये सभी जगह लिखे हुए हैं। और गाइस ये देखिए, यहाँ पर फव्वारे छोटे छोटे लगे हैं और यहाँ से एंजॉय कर सकते हैं। ये देख, मेघदूत उन्नीस सौ चौरासी और उसके आगे की यहाँ पर हिस्ट्री लिखी हुई है, आप देख सकते हैं। ये ये सर्किल एक तरह का बना हुआ है और सभी जगह उनके नाम लिखे हुए हैं हमारे जवानों के, जिन्होंने हम हमारे देश के लिए शहादत दी है और कुर्बानियां दी हैं, उसके लिए यहाँ पर।
और इसमें अभी लिखना बाकी है, यहाँ पर लिखा जाएगा नाम सभी का। ये देखिए इधर लिखा हुआ, उधर नहीं लिखा हुआ था। ये देखिए हैं जो शान से लहरा रहे हैं, गजब।
इस स्मारक का निर्माण भारत माता के कर्मठ तथा बहादुर सैनिकों को सम्मानित करने के लिए किया गया है, जिन्होंने देश सेवा में अपने प्राणों की आहुति दी है।
National War Memorial. Guidelines for the visitors to the memorial. The National War Memorial is an emblematic monument of the sacrifices and courage of the Indian Armed Forces personnel to uphold India's integrity and honor. The memorial is constructed to honor the brave soldiers of India who have laid down their lives in service of the nation since independence.
ये राष्ट्रीय समर स्मारक एक पवित्र स्थान है। यहाँ आने वाले समस्त आगंतुकों से अनुरोध है कि स्मारक की मान मर्यादा का पालन करें।
National War Memorial is a sacred and pious place. Patrons are requested to accord respect and follow a befitting code of conduct.
आप पुष्प या गुलदस्ता ऑनर वॉल पर प्रदान कर सकते हैं। स्मारक पर मोमबत्ती या दिया जलाने की अनुमति नहीं है।
You may place a flower or bouquet at the base of the honor wall at Tyag Chakra. However, lighting candles, lamps or diyas is not permitted.
समर स्मारक में प्रवेश निशुल्क है।
Entry to the memorial is free.
स्मारक में प्रवेश तथा निकास निर्धारित स्थानों से ही होगा।
Entry and exit is permitted from designated locations only.
स्मारक स्थल में अनुरोध पर व्हील चेयर की सुविधा उपलब्ध है।
Wheelchairs are available on request.
तो चलिए गाइज अभी फिलहाल यहाँ से बाहर निकलते हैं और यह है एग्जिट गेट। तो ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर आप अपने जवानों को श्रद्धांजलि देना चाहते हैं तो इस वीडियो को लाइक करके आप श्रद्धांजलि अर्पित कर सकते हैं और चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं।
चाय कॉफी भाई आ जाओ। चाय।